दोस्तों, अपने बाइक के insurance को करने के लिए अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और सर्च बार में टाइप करना है Policy Bazaar. जब आप Policy Bazaar को सर्च करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुल के आता है। यहाँ पर आपको सिंपली स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे में आपको दिखता है two wheeler insurance. आपको two wheeler insurance पर क्लिक करना होगा। जब आप two wheeler insurance पर क्लिक करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आता है। यहाँ पर आप राइट साइड में देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है एंटर बाइक नंबर। आपको यहाँ पर अपना बाइक नंबर एंटर करना होगा और फिर व्यू प्राइसेस पर क्लिक करना होगा। जब व्यू प्राइसेस पर क्लिक करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आता है। दोस्तों, यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए जाते हैं। फर्स्ट ऊपर लिखा हुआ है has your current policy expired. First option है नॉट एक्सपायर्ड, क्या आपकी बाइक की पॉलिसी अभी तक एक्सपायर्ड नहीं हुई है, होने वाली है। अगर आपके बाइक की पॉलिसी एक्सपायर्ड नहीं हुई है तो आपको नॉट एक्सपायर्ड पर क्लिक करना होगा। नेक्स्ट है expired within 90 days. Friends, आपके बाइक की insurance पॉलिसी एक्सपायर्ड हो चुकी है लेकिन अभी 90 डेज से नीचे है, 90 डेज अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आपको सेकेंड ऑप्शन को चूज करना होगा। नेक्स्ट है expired more than 90 days ago. अगर आपके बाइक की insurance पॉलिसी एक्सपायर्ड हुए 90 डेज से अबव हो चुका है, 90 डेज से ज़्यादा हो चुका है, तो आपको थर्ड नंबर को सेलेक्ट करना होगा। लेकिन इनमें से आपको कुछ भी नहीं पता तो सिंपली आपको I don't remember पर क्लिक करना होगा। चार ऑप्शंस में से जो भी ऑप्शंस है आप जब वो सेलेक्ट करेंगे तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर सामने आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर लिखा हुआ है which cover did you have on your expired policy. हमारे बाइक की पॉलिसी थी bundled one plus comprehensive policy, जिसमें one year on damage plus five year third party coverage था। तो सिंपली हमें फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। जब हम फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर में लिखा हुआ है ऑन डैमेज ओनली, उसके राइट साइड में लिखा हुआ जीरो डेप्रिसिएशन। ये सारा चीज़ सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना। यहाँ पे दो पॉलिसी नज़र आ रहे हैं। आपके केस में और भी पॉलिसीज़ नीचे नज़र आएंगे, लेकिन हमारे केस में यहाँ पे दो पॉलिसी नज़र आ रहे हैं, तो हमें किसी एक को सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैंने ओरिएंटल इंश्योरेंस को सेलेक्ट कर लिया जो फोर सिक्सटी टू रुपीज़ का दिखा रहा है। जब इस पर हम क्लिक करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आता है और लिख रखा है योर व्हीकल डिटेल्स। हमारी बाइक का नंबर लिख कर आया है, उसके बाद royal Enfield लिख कर आया है यानी मैन्युफैक्चरर का नाम लिख कर आया, फिर मॉडल एंड वेरिएंट लिख कर आया है classic S T D A V S three forty six C C, उसके बाद रजिस्ट्रेशन ईयर 2019 का था और प्रीवियस पॉलिसी डिटेल्स यानी प्रीवियस पॉलिसी की क्या डिटेल थी वो लिख कर आया है। नीचे है बंडल्ड वन प्लस कॉम्प्रिहेंसिव, फिर राइट साइड में है selected policy expire, expired within 90 days. ये डिटेल्स आपको एक बार वर्बली चेक कर लेना है। उसके बाद सिंपली आपको व्यू कोट्स पर क्लिक करना होगा। जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आता है। यहाँ पे आपसे पूछा जाता है was there any claim in last year, क्या आपने कोई एक क्लेम लिया था लास्ट ईयर में। What was the previous NCB, आपसे ये भी पूछा जाता है कि प्रीवियस एनसीबी क्या था। तो हमने कोई भी क्लेम नहीं लिया था तो हमें नो पर क्लिक करना होगा और हमारा प्रीवियस एनसीबी 20% था तो हमें 20% को सेलेक्ट करना होगा। जब हम 20% को सेलेक्ट करते हैं तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली 25% यहाँ पर एनसीबी प्रेजेंट टाइम पर आ जाता है। उसके बाद सिंपली आगे बढ़ना है। आप यहाँ पर व्हीकल के ऑनर का नाम फिल कर सकते हैं, उनका मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी फिल करना होगा। फिर यहाँ पे आपको कम्युनिकेशन एड्रेस, जो उनका परमानेंट एड्रेस है, यहाँ पे आपको वो फिल करना होगा। फिर जो स्टेट है स्टेट सेलेक्ट करना होगा, दिल्ली है दिल्ली सेलेक्ट करना होगा, पिन कोड जो भी है आपको वो सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए फिल कर लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपना पूरा डिटेल यहाँ पे फिल कर लिया है। फिल करने के बाद यहाँ पे नीचे ग्रीन कलर की पट्टी आपको शो हो रही है, इसमें शो हो रहा है कंटिन्यू टू स्टेप टू। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जब हम उस पर क्लिक कर देते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस नज़र आता है। इसमें आपको ऊपर दिख रहा है प्रपोजल स्टेप टू बाई थ्री, यहाँ पर आपको नॉमिनी का नेम फिल करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नॉमिनी के साथ जो गाड़ी ऑनर है, जो भी गाड़ी ऑनर है, गाड़ी ऑनर का नॉमिनी के साथ रिलेशन क्या है यहाँ पे वो दिखाना होगा। नॉमिनी का एज क्या है वो दिखाना होगा। यहाँ पे नीचे ऑप्शन है is your vehicle financed, obvious सी बात है हमारी बाइक फाइनेंस है तो हमने यस पर क्लिक कर दिया। उसके बाद कंटिन्यू टू स्टेप थ्री पर क्लिक करना होगा। जब कंटिन्यू टू स्टेप थ्री पर क्लिक करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आता है। यहाँ पे प्रपोजल स्टेप थ्री बाई थ्री का ऑप्शन नज़र आ रहा है। ऊपर लिख रहा है रजिस्ट्रेशन नंबर। मैं कहूँगा कि आप अपने बाइक का जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो आपके बाइक के नंबर प्लेट पर जो नंबर है उसे ही रजिस्ट्रेशन नंबर बोलते हैं, आप एक बार फिर से मिला लें। उसके बाद आपके बाइक का जो भी इंजन नंबर है यहाँ पे फिल कर लें। आपके पास जो भी आरसी है, आरसी से अपने बाइक का इंजन नंबर मिला लें, अपने बाइक के चेचिस नंबर को मिला लें। उसके बाद प्रीवियस पॉलिसी जिस कंपनी से था उस कंपनी का नाम यहाँ पे फिल कर लें, सेलेक्ट कर लें। उसके बाद जो प्रीवियस पॉलिसी का नंबर था आपको यहाँ पर फिल करना होगा। नीचे आने पर आपको दिखता है on damage policy expire date, तो आपकी उस पॉलिसी की एक्सपायर डेट क्या है आपको यहाँ पर फिल करना होगा। हमने यहाँ पर फिल कर लिया है। उसके बाद third party policy expire date, यानी आपके बाइक की थर्ड पार्टी पॉलिसी एक्सपायर कब हो रही है उस डेट को यहाँ पर फिल करना होगा। रजिस्ट्रेशन डेट को यहाँ पर फिल करना होगा, तो हमने ये फिल कर लिया। उसके बाद नीचे ऑप्शन आता है was there any claim in the last year, क्या आपने कोई क्लेम लिया था लास्ट ईयर। तो मैंने पहले ही बता दिया है कि हमने लास्ट ईयर कोई भी क्लेम नहीं लिया था। ये सारे डिटेल्स भरने के बाद आपको सिंपली स्क्रॉल करके नीचे करना है। नीचे लिखा हुआ है वेरीफाई प्रीमियम। दोस्तों जब वेरीफाई प्रीमियम पर क्लिक करते हैं तो इस टाइप का एक इंटरफेस नजर आता है और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है योर प्रीमियम हैज़ चेंज्ड, यानी आपका जो भी प्रीमियम है वो चेंज्ड हो चुका है। उसके बाद सेव एंड प्रोसीड पर आपको क्लिक करना होगा। सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद इस टाइप का एक इंटरफेस दिखेगा।
यहाँ पर आप पर्सनल डिटेल्स को चेक करेंगे, अगर वहाँ पे कहीं गलती नज़र आता है तो आप एडिट बटन पर क्लिक करके उसे ठीक कर सकते हैं। फिर उसके बाद व्हीकल एंड पॉलिसी डिटेल्स को चेक करेंगे, वहाँ भी आप अच्छे से चेक करेंगे, अगर सब कुछ ठीक है तो बहुत अच्छा, अगर कुछ गलत है तो आपको सिंपली एडिट पर क्लिक करके उसे ठीक करना होगा। और सब कुछ ठीक होने के बाद आपको यहाँ पर राइट साइड में देखना है, आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है कंपनी का नेम, आपके इंश्योरेंस के कंपनी का नेम है ओरिएंटल इंश्योरेंस, और वो आपके बाइक का प्रेजेंट टाइम पर eighty five thousand nine hundred twenty eight rupees price लगा रहा है। और नीचे लिखा हुआ है net premium GST. Net premium हमारा सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ है, उस पर जीएसटी वन हंड्रेड इलेवन रुपीज़ का ऐड हो रहा है। दोनों ऐड होने के बाद सेवन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का हो रहा है। इसमें एक चीज़ और कहा जा रहा है जोड़ने के लिए, आप अगर compulsory owner driver PA cover चाहते हैं, यानी अगर पर्सनल एक्सीडेंट कवर लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डिजिट चार सौ इक्यावन पे कर सकते हैं, भारती एक्सा से तीन सौ चौरासी रुपये पे और कोटक से चार सौ तैंतालीस रुपये पे आप इसको ऐड ऑन करके इसमें ले सकते हैं। लेकिन हमने इसे ज़रूरी नहीं समझा तो मैंने इसे ऐड नहीं किया। अच्छे से सब कुछ चेक करने के बाद आपको सिंपली पे सिक्योरली पर क्लिक करना होगा। तो चलिए हमने पे सिक्योरली पर क्लिक कर दिया। पे सिक्योरली पर क्लिक करने के बाद इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आया है। यहाँ से अब आप पेमेंट कर सकते हैं। आप डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं या किसी वॉलेट के थ्रू कर सकते हैं। दोस्तों मैं क्रेडिट कार्ड से करना पसंद करूंगा तो मैं क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट कर लेता हूं। क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट करने के बाद इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आया, जहां पर आपके क्रेडिट कार्ड का नंबर यानी जो कार्ड नंबर है यहां पर फिल करना होगा। कार्ड पर किसके नाम का कार्ड है वो फिल करना होगा, यानी कार्ड होल्डर के नेम को यहाँ पर फिल करना होगा। कार्ड की एक्सपायरी डेट क्या है, एक्सपायरी ईयर क्या है, का, कार्ड पर जो सीवीवी नंबर होता है आपको यहाँ पर फिल करना होगा। दोस्तों मैंने सारा चीज़ यहाँ पर फिल कर लिया है। एक बार ये आप रीचेक कर लें, क्योंकि अब आप पेमेंट करने जा रहे हैं। आपने अगर एक बार पेमेंट कर दिया तो ये पेमेंट रिफंडेबल नहीं है, ये पेमेंट फंस जाएगा। दोस्तों सब कुछ चेक करने के बाद सिंपली आपको पे पर क्लिक करना होगा। तो मैंने भी अच्छे से चेक कर लिया है, हंड्रेड परसेंट मैं सेटिस्फाइड हूँ, जो भी है वो ठीक है। तो मैंने सिंपली पे पर क्लिक कर दिया। तो जैसे ही आपने पे पर क्लिक किया आपके फ़ोन में एक ओटीपी आया होगा। दोस्तों हमारा ओटीपी आ चुका है, हमने अपने ओटीपी को डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ से सिंपली सबमिट बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों जब हमने सबमिट कर दिया तो यहाँ पर इस टाइप का एक इंटरफेस खुलकर आया। दोस्तों अब देख सकते हैं यहाँ पर हमारा पॉलिसी, हमारे बाइक का insurance बनकर तैयार हो चुका है। आप चाहो तो यहाँ पर डाउनलोड पॉलिसी पर क्लिक करके अपने पॉलिसी को यहाँ पे निकाल सकते हो, वरना आपके मेल पे आ गया होगा, आपके व्हाट्सएप पर भी ये आ गया होगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि हमारा पॉलिसी कैसा है, हमारा इंश्योरेंस पॉलिसी कैसा आया है, ज़रा निकाल कर देखा जाए। सिंपली आपको डाउनलोड पॉलिसी पर क्लिक करना होगा। तो चलिए डाउनलोड पॉलिसी पर क्लिक कर देते हैं।
डाउनलोड पॉलिसी पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा ये पॉलिसी यहाँ पे नज़र आ रहा है। आप अच्छे से देख सकते हैं जो हमारा पॉलिसी नंबर है, कब हमारा एक्सपायर होगा, किस नेम से है, अच्छे से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि जो भी मैंने समझाया, जो भी जानकारी देने की कोशिश की, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का बहुत बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।